Hello dear students, welcome to Myacademy. बच्चों आज इस लेक्चर को कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। देखते हैं क्या होता है vaccination and immunisation. Vaccination and immunisation. बच्चों वैक्सीन क्या होता है? वैक्सीन होता है वीकेंड या डेड पैथोजन और अ पार्ट ऑफ पैथोजन जो हम इंजेक्ट करते हैं किसी पर्सन के अंदर ताकि हम उसे किसी पर्टिकुलर डिजीज के लिए इम्यून बना पाएँ। ठीक है, तो क्या बोल सकते हैं कि वैक्सीन क्या है? वैक्सीन, वैक्सीन इज डेड और वीकेंड पैथोजन और a part of pathogen, part of pathogen that is, that is injected in a person to made him immune for the particular disease. ठीक है बच्चों, तो वैक्सीन क्या है? डेड या वीकेंड पैथोजन है या पार्ट ऑफ पैथोजन एंटीजन हो सकता है बच्चों, जिसको यूज कर रहे हैं हम किसके लिए? उस ऑर्गेनिज्म के अंदर इम्यूनिटी लाने के लिए। बच्चों यहाँ पर जब हम इम्यूनाइजेशन की बात कर रहे हैं या vaccination की बात कर रहे हैं तो बच्चों यहाँ पर दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो वो एक्टिव इम्यूनिटी हो सकती है या फिर वो पैसिव इम्यूनिटी हो सकती है। यानी कि हमने एक तो ये केस देखा जहाँ पर हमने पैथोजन को क्या किया है, बॉडी के अंदर इंजेक्ट किया या उसका कुछ पार्ट जो है बॉडी के अंदर इंजेक्ट किया और उसकी वजह से बॉडी में क्या होगा बच्चों, इम्यून रेस्पॉन्स स्टार्ट होगा, हमारी बॉडी जो है वो एंटीबॉडी बनाएगी। ठीक है, और जब भी बच्चों ये इन्फेक्शन दोबारा होगा, सेम पैथोजन दोबारा अटैक करेगा, तो बॉडी के अंदर जो, आ, इम्यून रेस्पॉन्स है बहुत ही क्विक होगा और हमारी बॉडी जो है उस पैथोजन को किल कर देगी और हमें बचा लेगी, हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड कर देगी। तो एक तो ये कंसेप्ट होता है। दूसरा क्या हो सकता है बच्चों, कई बार हम देखते हैं कि जो, अ, पैथोजन या टॉक्सिन बॉडी के अंदर आ रहा है वो इतना फास्ट होता है कि हमारी बॉडी जब तक उसके लिए इम्यून रिस्पॉन्स डेवलप करेगी तब तक काफ़ी देर हो सकती है, पर्सन की डेथ हो सकती है। तो उस केस में हम क्या करते हैं बच्चों, उस केस में बनी बनाई एंटीबॉडी यानी पैसिव इम्यूनाइजेशन जो है वो किया जाता है, जहां पर हम क्या कर रहे हैं कि जैसे मान लो, आ, हम, आ, टेटनस वाला केस देखें या रेबीज़ वाला केस देखें जहां पर डॉग ने बाइट किया और रेबीज़, आ, वायरस जो है वो बॉडी के अंदर आ गया, तो फिर उस केस में हमें क्या करना होगा, उस केस में हमें एंटी सीरम जो है या एंटीबॉडी जो है उससे बॉडी के अंदर इंजेक्ट करना होगा। या स्नेक बाइट का केस है बच्चों उसके अंदर भी बॉडी के अंदर टॉक्सिन आ गया तो एंटीटॉक्सिन जो है वो देना होगा ताकि क्विकली वो उसे न्यूट्रलाइज कर पाए। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से दो टाइप का इम्यूनाइजेशन यहाँ पर हो सकता है। कौन कौन सा, एक एक्टिव और एक पैसिव इम्यूनाइजेशन। एक्टिव इम्यूनाइजेशन में क्या करेंगे, बॉडी के अंदर एंटीजन आना चाहिए जो एंटीबॉडी के फॉर्मेशन की प्रोसेस को इनिशिएट करे, स्टिमुलेट करे, और जब भी नेक्स्ट रेस्पॉन्स होगा तो बहुत ही फास्ट होगा। ठीक है, ये तो होगा एक्टिव वाले केस में। और पैसिव वाले केस में क्या होगा बच्चों, बनी बनाई एंटीबॉडी बॉडी के अंदर प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब यदि हम vaccination की हिस्ट्री की बात करते हैं बच्चों, तो vaccination जो है वो सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था बच्चों? It was discovered by Edward Jenner. Edward Jenner जो है उन्होंने सबसे पहले vaccination को डिस्कवर किया था। यदि हम थोड़ी सी हिस्ट्री की बात करें तो उन्होंने ऑब्जर्व किया जो मिल्क मेड होते हैं, जो ग्वाले होते हैं बच्चों, उनके उन अंदर उन्होंने देखा कि उन्हें स्मॉल पॉक्स जो है वो नहीं हो रहा है। स्मॉल पॉक्स जो है वो, अ, मिल्क मेड्स जो है उनको नहीं हो रहा है। तो वो जानना चाहते थे आखिर इसके पीछे रीज़न क्या है, क्यों मिल्क मेड जो है वो स्मॉल पॉक्स के लिए इम्यून है। तो बच्चों क्या कंक्लूजन निकला, उन्होंने ऑब्जर्व किया कि काउ पॉक्स जो है वो कॉमनली मिल्क मेड में इन्फेक्शन करते हैं, काउ पॉक्स जो है वो उनको कॉमनली हो जाता है, और स्मॉल पॉक्स का वायरस काउ पॉक्स से मिलता जुलता होता है, और जो काउ पॉक्स के लिए इम्यूनिटी बनी है वही उसे स्मॉल पॉक्स के लिए भी इम्यून बना दे रही है। और फिर उन्होंने इसे एक्सपेरिमेंटली एक बॉय जो है उसके ऊपर ट्राई किया, उन्होंने उसे काउ पॉक्स का, जो वायरस था उससे इन्फेक्ट करवाया, और आफ्टर टू मंथ्स जब उन्होंने स्मॉल पॉक्स के स्मॉल पॉक्स के वायरस से उसे इन्फेक्ट करवाया तो वो पर्सन जो है, वो बॉय जो है वो हेल्दी रहा, उसके अंदर डिजीज़ नहीं हुई। तो इस तरीके से जो इम्यूनाइजेशन है या एक्टिव इम्यूनाइजेशन जो है उसका कंसेप्ट आया। सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था बच्चों? एडवर्ड जेनर ने। किसके अगेंस्ट में? काउ पॉक्स जो है उस, उसके वायरस का इन्फेक्शन यदि उन्होंने करवाया तो स्मॉल पॉक्स के लिए भी वो पर्सन जो है वो क्या हो गया था, वो रेजिस्टेंट हो गया था, इम्यून हो गया था। तो बच्चों इस तरीके से काउ से इसका नाम क्या है, वैक्सीन। वैक्सीन का मतलब वेक्का वर्ड से आया है, वेक्का का मतलब क्या होता है बच्चों, काउ होता है, तो यहाँ से वैक्सीन वर्ड आया है। ठीक है, फिर बाद में क्या हुआ बच्चों, बाद में इन्होंने किसके अगेंस्ट इम्यूनाइजेशन डिस्कवर किया था, स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट, अगेंस्ट स्मॉल पॉक्स। ठीक है बच्चों, अब दूसरा इसके बाद में पाश्चर ने भी इनकी फाइंडिंग को कंफर्म किया। Pasteur formed vaccine against rabies. Rabies के अगेंस्ट जो है बच्चों वो इन्होंने वैक्सीन बनाया था, rabies, chicken cholera, chicken cholera etcetera. तो इसके अगेंस्ट जो वैक्सीन है वो पाश्चर ने बनाया था, ठीक है। अब इसके बाद में बच्चों एक और साइंटिस्ट है जिन्होंने पैसिव इम्यूनाइजेशन जो है उसको डिस्कवर किया। कौन थे वो? Emil von Behring. तो वॉन बेरिंग ने क्या किया? Discovered passive immunisation technique. Passive immunisation किसके अगेंस्ट? अगेंस्ट डिप्थीरिया। क्या हुआ था बच्चों, एक गर्ल थी, उसको डिप्थीरिया का इन्फेक्शन हो गया था और वो ऑलमोस्ट डेड कंडीशन में थी, मतलब अब वो लास्ट स्टेज में थी। तो उन्होंने क्या किया, वॉन बेरिंग ने, उन्होंने उस बच्चे को बचाने के लिए एक लास्ट ऑप्शन ट्राई किया। उन्होंने क्या किया कि जो डिप्थीरिया का इंजेक्शन था वो डिप्थीरिया बैक्टीरिया से उन्होंने एक शीप को इन्फेक्ट करवाया, उसकी बॉडी के अंदर एंटी सीरम बनाया, बाद में उस एंटी सीरम को फिल्टर करके क्या किया, इस गर्ल की बॉडी में इंजेक्ट किया और उन्होंने देखा कि ड्रास्टिकली रिकवरी होने लगी उस गर्ल के अंदर। और इस तरीके से उन्होंने ये जो कंसेप्ट था, क्या कंसेप्ट था कि उन्होंने जब उस शीप के अंदर एंटीजन डाला तो शीप की बॉडी ने एंटी सीरम एंटीबॉडी बनाया, उस एंटीबॉडी को आइसोलेट करके उन्होंने इस गर्ल के अंदर इंजेक्ट किया जो कि ठीक हो गई, हेल्दी हो गई, रिकवर हो गई। तो बच्चों इस तरीके से पैसिव इम्यूनाइजेशन जो है उसको वॉन बेरिंग ने डिस्कवर किया था और इसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज भी मिला था बच्चों, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कवरीज हैं किसके रिलेटेड, वैक्सीन के रिलेटेड। अब बच्चों एक्टिव इम्यूनाइजेशन जो वैक्सीन का है उसके पीछे कंसेप्ट क्या है बच्चों, इसके पीछे कंसेप्ट क्या है, कंसेप्ट ऑफ vaccination. तो बच्चों जब हम क्या करते हैं, किसी भी इंडिविजुअल के अंदर इंजेक्ट कर रहे हैं क्या, एंटीजन या फिर पूरा पैथोजन या पैथोजन का कोई पार्ट। तो बच्चों ये पैथोजन या पैथोजन का सिर्फ एंटीजेनिक पार्ट, ठीक है। और अब रिसेंटली तो डीएनए रिकॉम्बिनेंट टेक्निक जो है वो यूज़ होने लगी है, जिसके थ्रू जो है हम वैक्सीन बनाते हैं। First generation, second generation, third generation vaccine का आपने नाम सुना होगा। फर्स्ट जनरेशन वैक्सीन में क्या होता है बच्चों, जो आ, या तो किल्ड या फिर लाइव अटेन्यूएटेड टाइप के जो पैथोजन होते हैं उन्हें इंजेक्ट किया जाता है। उसके अलावा जब हम सेकेंड जनरेशन की बात करते हैं तो सिर्फ उस ऑर्गेनिज्म का एंटीजेनिक पार्ट जो है वही इंजेक्ट करवाया जाता है किसके अंदर, जो इंडिविजुअल होता है उसके अंदर, तो हम उसे क्या बोलते हैं, सेकेंड जनरेशन वैक्सीन। और थर्ड जनरेशन वैक्सीन में डीएनए रिकॉम्बिनेंट टेक्निक का यूज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर कंसेप्ट की बात करें कि आखिर vaccination में क्या हो रहा है, तो बच्चों जैसे ही बॉडी के अंदर हमने क्या किया, इंजेक्ट करवाया पैथोजन को, एंटीजन बॉडी के अंदर गया, तो वो क्या करेगा, वो एक प्राइमरी इम्यून रेस्पॉन्स स्टार्ट करेगा। तो कंसेप्ट क्या है बच्चों, व्हेन डेड और वीकेंड Pathogen is introduced in body, it initiate primary immune response, primary immune response. बच्चों यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये वीकेंड है, यानी ये डिजीज कॉज करने में कैपेबल नहीं है या डेड है, तो डिजीज कॉज करने में कैपेबल नहीं है, लेकिन क्या कर रहा है, एंटीजेनिक प्रॉपर्टी होने की वजह से इम्यून रेस्पॉन्स को स्टार्ट कर दे रहा है। तो क्या होगा बच्चों, अब ये जो इम्यून रेस्पॉन्स आया है इसकी मेमोरी जो है, मेमोरी ऑफ प्राइमरी इन्फेक्शन और primary immune response is present in T memory cell और CD4 cell. तो मेमोरी सेल जो है वो जो प्राइमरी इन्फेक्शन हुआ, इम्यून रेस्पॉन्स आया, उसकी मेमोरी को रखता है और क्या करता है बच्चों, बाद में ये क्विक रेस्पॉन्स शो करता है। And during next infection of pathogen a very quick secondary response is started और एलिसिटेड। तो क्या होता है बच्चों, नेक्स्ट रेस्पॉन्स जो आ रहा है वो क्या होगा, बहुत ही क्विक होगा, बहुत ही फास्ट होगा। इस तरीके से क्या हो जाता है, इस तरीके से हम देखते हैं कि वो पर्सन जो है वो इम्यून हो गया। नेक्स्ट टाइम जब भी पैथोजन बॉडी में आ रहा है तो पहले से इंफॉर्मेशन है और रेस्पॉन्स बहुत ही क्विक होगा और वो बॉडी जो है उस पैथोजन को एलिमिनेट कर देगी, उसे बाहर निकाल देगी। तो इस कंसेप्ट के ऊपर काम करता है कौन सा प्रोसेस, वैक्सीनाइजेशन या इम्यूनाइजेशन। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं बच्चों, ये जो वैक्सीन है ये डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं, जैसा कि अभी मैंने बताया कौन कौन सा, first generation vaccine, second generation vaccine and third generation vaccine. क्या होता है first generation vaccine? First generation vaccine वो है बच्चों जिसके अंदर हम क्या करते हैं, जिसके अंदर हम डेड या लाइव अटेन्यूएटेड जो वीकेंड टाइप का पैथोजन होता है उसे बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से वो एक इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करता है, प्राइमरी स्लो इम्यून रिस्पॉन्स, और बाद में वो सेकेंडरी में क्या देखते हैं हम कि एक्यूट रिस्पॉन्स की वजह से वो पर्सन जो है वो इम्यून हो जाता है उस डिजीज के लिए। सेकेंडरी सेकेंड, इसे हमने क्या बोल दिया, इसे हमने बोल दिया first generation vaccine. Second generation vaccine में क्या होगा, जो बैक्टीरिया है या पैथोजन है उसका सिर्फ एंटीजेनिक पार्ट जो है वही इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा। और थर्ड जनरेशन जो है बच्चों वो डीएनए के ऊपर, जो डीएनए जिससे कि एंटीजन बन रहा है और डिजीज कॉज हो रहा है, तो उसके, उसको यूज़ करके रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू वैक्सीन जो है उसका फॉर्मेशन करते हैं। ठीक है बच्चों। और बच्चों यदि हम देखें कि कुछ वैक्सीन, जैसे, जैसे हम बात कर लेते हैं कि oral polio vaccine, BCG vaccine, small pox vaccine, influenza vaccine, तो ये वैक्सीन जो है इनके अंदर अटेन्यूएटेड जो लाइव पैथोजन होता है वो यूज़ होता है, जिसकी हमने हार्मफुल एक्टिविटी जो उसे ख़त्म कर दिया है, बट वो अलाइव फॉर्म में और वीकन फॉर्म में यूज़ होता है। ऐसे ही आ, कुछ वैक्सीन जिनके अंदर किल्ड पैथोजन होते हैं बच्चों, उसके यदि मैं एग्जांपल बताऊं तो जैसे हो सकता है आ, से, से आ, पोलियो का इंजेक्टेबल पोलियो वैक्सीन वो यूज़ हो सकता है बच्चों। उसके अलावा रेबीज़ के लिए, प्लेग के लिए, तो ये कुछ वैक्सीन होते हैं जो जिनके अंदर किल्ड पैथोजन जो है वो यूज़ होते हैं। तो इस तरीके से हमने देखा कि डिफरेंट जनरेशन के कौन-कौन से वैक्सीन होते हैं। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद में बच्चों इंडिया में जो vaccination का शेड्यूल है कि किस बर्थ के आ, मतलब इन्फेंट और चिल्ड्रन के अंदर जो vaccination शेड्यूल है बच्चों वो आप देख पा रहे हो यहाँ पर। तो ये एक चीज़ है, आपको जस्ट एक बार रीड कर लेना है इसको कि आ, किस एज पे कौन सी वैक्सीन हम देते हैं। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद में ये तो हो गई बात vaccination की। अब vaccination के बाद में बच्चों नेक्स्ट हम बात करते हैं इम्यून रिलेटेड डिसऑर्डर्स डिजीज कौन-कौन से होते हैं। तो बच्चों यहाँ पर देखते हैं हम इम्यून डिसऑर्डर्स और इम्यून डिजीजेस। तो बच्चों इम्यूनिटी रिलेटेड डिजीज जो हैं वो बहुत सारे होते हैं, इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट डिजीज हम पढ़ेंगे। जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चों यहाँ पर एलर्जी और हाइपर सेंसिटिविटी। हाइपर सेंसिटिविटी क्या होता है एलर्जी और हाइपर सेंसिटिविटी? बच्चों कई बार हम किसी ऐसे फैक्टर के एक्सपोजर में आ जाते हैं जो हमारी बॉडी के लिए एंटीजेनिक प्रॉपर्टी रखता है और हमारी बॉडी के अंदर उसके अगेंस्ट में यदि कोई एग्जैगरेटेड रेस्पॉन्स यदि स्टार्ट हो जाए तो इस टाइप का जो कंडीशन है उसे हम क्या बोल देते हैं, एलर्जी बोल देते हैं। तो बहुत सारे एलर्जन हमारे अराउंड हो सकते हैं बच्चों। एलर्जन जो है वो पॉलन हो सकता है जो कि एक बहुत ही कॉमन एलर्जन है, पार्थेनियम वगैरह जो है उसके पॉलन के थ्रू एलर्जी हो सकती है। एलर्जन क्या होते हैं बच्चों? एलर्जन होते हैं वो एजेंट जो एलर्जी कॉज कर रहे हैं। क्या हो सकता है वो? वो पॉलन ग्रेन हो सकता है जो बहुत ही कॉमन देखने को मिल रहा है, वो डस्ट हो सकता है, कुछ लोग जो है उनको सीवियर लाइट वगैरह जो है उनसे एलर्जी हो सकती है। कुछ जो फूड वगैरह है, वेजिटेबल वगैरह है, वेजिटेबल फ्रूट, इनसे एलर्जी हो सकती है। ठीक है बच्चों, तो बहुत सारे एग का योक वाला egg, white portion of egg जो है वो हो सकता है। तो बच्चों बहुत सारे डिफरेंट फैक्टर हैं जिससे किसी पर्सन को एलर्जी हो सकती है। उस एलर्जी की कंडीशन में होता क्या है नॉर्मली, जो वो एलर्जन बॉडी के अंदर आता है तो बॉडी के अंदर क्या होता है बच्चों, जो, जो मास्ट सेल होते हैं वो ज़्यादा अमाउंट में हिस्टामिन और सेरोटोनिन ये सब सिक्रेट करना स्टार्ट कर देते हैं, वासोडाइलेशन वगैरह होता है। और बच्चों स्किन वगैरह के ऊपर है तो रैशेज वगैरह आने स्टार्ट हो जाएंगे, ईचिंग वगैरह होने स्टार्ट हो जाएगी, पेरिफेरल वासोडाइलेशन वगैरह होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस टाइप के सिम्टम्स जो है वो कॉमनली देखने को मिलते हैं एलर्जी के केस में। एलर्जी बहुत कॉमनली कुछ ड्रग्स वगैरह जो है उनसे हो सकती है। तो बच्चों इस टाइप की कंडीशन जो है उससे हम क्या बोल देते हैं, एलर्जी। और एलर्जी किस किस फॉर्म में हो सकता है बच्चों, ये हे फीवर की फॉर्म में हो सकता है। हे फीवर आपने कई बार सुना होगा, क्या होता है हे फीवर? वो कंडीशन जिसके अंदर हम क्या देखते हैं, जिसके अंदर हम देखते हैं कि रनी नोज, स्नीजिंग होगी, वाटरी आई, ठीक है, ब्रीदिंग डिफिकल्टी, ये सारे सिम्टम जो है वो देखने को मिलते हैं हे फीवर के अंदर। ठीक है बच्चों, यदि हमें इसका ट्रीटमेंट करना होगा, रीज़न मैंने बताया हिस्टामिन का सिक्रेशन बढ़ जा रहा है, यदि हमको इसका ट्रीटमेंट करना होगा हम क्या यूज़ कर सकते हैं, एंटी, anti histaminic drug use कर सकते हैं। तो इस तरीके से होता है हे फीवर। उसके अलावा बच्चों यदि हम देखते हैं ब्रोंकियल अस्थमा के फॉर्म में, ब्रोंकियल अस्थमा, या फिर हो सकता है अर्टिकेरिया, स्किन के ऊपर जो है बच्चों पैचेस वगैरह बन जाते हैं, एक्जिमा के अंदर भी एक्जिमा, ठीक है। तो ये सारे, और बहुत ही सीवियर कंडीशन की हम बात करें तो एनाफाइलेटिक शॉक जो है बच्चों वो हो सकता है। क्या होता है इस कंडीशन में, जैसे हम एनाफाइलेटिक शॉक की बात करें तो बहुत सीवियर फॉर्म ऑफ एलर्जी और हाइपर सेंसिटिविटी है बच्चों, जहां पर हम क्या देखते हैं कि पेरिफेरल वाइजोडाइलेशन होगा, पेशेंट जो उसको टंग पे, हेड, स्काल्प, इन सब के ऊपर ईचिंग होगी, पूरी बॉडी के अंदर क्या देख रहे हैं हम, रेडनेस हो गई, और ये जो पेरिफेरल ब्लड वेसल्स जो हैं बच्चों वो डायलेट हो गए। क्या होता है तो इस वजह से जो लोड, सेंट्रल लोड होना चाहिए या ब्लड का प्रेशर जो लंग के अंदर होना, जो हार्ट के, हार्ट के थ्रू बॉडी के अंदर पंप होना चाहिए वो काफ़ी कम हो जाता है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, जिसकी वजह से एक बहुत ही सीवियर कंडीशन आ जाती है और इसमें पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर लाइन ऑफ ट्रीटमेंट की बात करें तो एलर्जी या हाइपर सेंसिटिविटी के केस में हम ट्रीटमेंट में क्या यूज़ करते हैं बच्चों, यहाँ पर ट्रीटमेंट में एक तो क्या यूज़ किया जाता है, एंटीहिस्टामिनिक, एंटीहिस्टामिनिक ड्रग जो होते हैं बच्चों वो यूज़ किए जाते हैं। उसके अलावा स्टीरॉइड्स यूज़ कर किया जाता है। और बच्चों यहाँ पर सीवियर केस जैसे एनाफाइलेटिक शॉक की बात कर रहे हैं तो एड्रीनालिन यूज़ किया जाएगा। तो एड्रीनालिन जो है बच्चों इसे हम लाइफ सेविंग ड्रग भी बोलते हैं, क्यों? क्योंकि ऐसे सब सिचुएशन में ये लाइफ सेव करने में हेल्प करता है। तो इस तरीके से हाइपर सेंसिटिविटी या एलर्जी रिएक्शन जो है वो हो सकती हैं, इम्यून डिसऑर्डर्स के अंदर आएगा। बच्चों इसके अलावा और इम्यून डिसऑर्डर की बात करें हम तो इसके अंदर आ सकता है ऑटो इम्यून डिसऑर्डर या ऑटो इम्यून डिजीज़। क्या होता है ऑटो इम्यून डिजीज़ या ऑटो इम्यून डिसऑर्डर? देखो बच्चों auto immune disorder, auto immune disorder की हम बात करें, इसका मतलब हमारी खुद की बॉडी की जो इम्यून सिस्टम है वो हमारे ही अगेंस्ट में यदि काम करने लग जाए तो हम उसे क्या बोलेंगे, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। यानी बच्चों इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर बॉडी के, बॉडी में क्या होता है, एंटीबॉडी का फॉर्मेशन होता है किसके किसके अगेंस्ट, सेल्फ एंटीजन के अगेंस्ट। यानी in this condition antibody is produced against the self antigen. हमारी बॉडी के अंदर ही कुछ एंटीजन है, उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन जाता है, यानी हमारी बॉडी खुद की बॉडी के ही कंपोनेंट जो है उनको डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देती है। उस केस में उसको हम क्या बोल देते हैं, ऑटो इम्यून डिजीज या ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। बच्चों इसके कुछ एग्जाम्पल की बात करें तो माइस्थेनिया ग्रेविस, माइस्थेनिया ग्रेविस क्या होता है बच्चों, इसके अंदर एसिटाइल कोलिन जो रिसेप्टर होते हैं उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन जाती है माइस्थेनिया ग्रेविस के अंदर, ठीक है। ऐसे ही बच्चों यदि हम हाशिमोटो डिजीज़ की बात करें, हाशिमोटो डिजीज़ क्या होता है इसके अंदर, इसके अंदर थायराइड जो होता है, थायराइड ग्लैंड जो है उसमें हम क्या देखते हैं कि हमारी थायराइड ग्लैंड के अगेंस्ट एंटीबॉडी जो है उसका फॉर्मेशन हो जाता है हाशिमोटो डिजीज़ के अंदर, ठीक है। और ऑटोइम्यून डिसऑर्डर की बात करें तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस क्या होता है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस के अंदर बच्चों, इसके अंदर जो साइनोवियल मेम्ब्रेन होती है उसके अगेंस्ट में एंटीबॉडी का फॉर्मेशन हो जाता है तो क्या हो जाता है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस। ऐसे ही हम देख रहे हैं insulin dependent diabetes mellitus, IDDM, insulin dependent diabetes mellitus के अंदर भी क्या होता है बच्चों, इंसुलिन के इंजेक्शन ले देने पड़ते हैं, ठीक है। तो आईडीडीएम जो है वो भी एक तरीके से क्या है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं, ठीक है बच्चों। स्क्लेरोसिस, यदि हम बात करें स्क्लेरोसिस की तो आ, इसके अंदर क्या होता है, माइलिन शीथ जो है उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन जाती है। तो ऐसे बहुत सारे डिजीज़ हैं बच्चों जिनके अंदर हम क्या देखते हैं, हमारी बॉडी जो है उसके अंदर अपने सेल्फ एंटीजन के अगेंस्ट ही एंटीबॉडी का फॉर्मेशन हो जाता है। इसे हम क्या बोल देते हैं, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बोल देते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल हो गए किसके, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। बच्चों ऑटो इम्यून डिसऑर्डर से बचने का रास्ता क्या होगा, क्या हम ट्रीटमेंट यूज़ करेंगे, तो उस केस में हमें ऐसे आ, ऐसे ड्रग्स का यूज़ करना पड़ेगा जो इम्यूनिटी को कम करते हैं। यानी इनके अंदर मोस्टली हम क्या देखते हैं, मोस्टली हम देखते हैं कि इम्यूनोसप्रेसेंट्स जो हैं उन्हें यूज़ किया जाता है, स्टीरॉइड्स वगैरह जो हैं उन्हें यूज़ किया जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये होगा ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स। देन इसके अलावा और इम्यून डिसऑर्डर की बात करें बच्चों तो क्या हो सकता है इसके अंदर, नेक्स्ट एग्जांपल देख रहे हैं हम, नेक्स्ट टाइप वो हो सकता है इम्यूनो डेफिशिएंसी डिसऑर्डर्स। तो इम्यूनो डेफिशिएंसी डिसऑर्डर्स की यदि हम बात करें तो इसके अंदर दो मेन टाइप है, एक है SCID, क्या होता है, सीवियर कंबाइंड इम्यूनो डेफिशिएंसी डिजीज। बच्चों ये SCID जो है इस केस में क्या होता है, इस केस के अंदर जो इंडिविजुअल होता है उसके अंदर बाय बर्थ हम देखते हैं बी एंड टी लिम्फोसाइट जो है वो नहीं बनती, लिम्फोसाइट्स आर एब्सेंट और नॉट फॉर्म. क्या होगा, बॉडी के अंदर जो डिफेंस सिस्टम है वो एक तरीके से नहीं है, क्या हो जाएगा, कोई भी इन्फेक्शन होगा और पर्सन की डेथ हो सकती है। तो बी और टी लिम्फोसाइट नहीं है, इम्यूनिटी जो है वो बहुत ही आ, कम हो चुकी है, तो उस केस में यदि पेशेंट को बचाना है तो क्या करना होगा, उन्हें ऐसे मीडियम में रखना होगा जो जहाँ पर जर्म नहीं है, जर्म फ्री या पैथोजन फ्री एनवायरनमेंट में इन पर्सन को रखा जाना चाहिए, तभी हम उन्हें बचा पाएंगे। तो यदि बी और टी लिम्फोसाइट्स वगैरह एब्सेंट है तो उस टाइप की कंडीशन को हम क्या बोल देते हैं, SCID बोल देते हैं, सीवियर कंबाइंड इम्यूनो डेफिशिएंसी डिजीज। और बच्चों दूसरा यदि हम बात करें तो एक आपने पढ़ा है एड्स, क्या होता है ये, acquired acquired immuno deficiency syndrome syndrome. ठीक है बच्चों, तो ये immuno deficiency, acquired immuno deficiency syndrome जो है ये किसकी वजह से होता है, ये हमने पढ़ा हुआ है डिटेल में, HIV की वजह से होता है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस की वजह से होता है, जो कि CD4 cell count को काफ़ी कम कर देता है और बॉडी के अंदर जो इम्यून रेस्पॉन्स है वो नहीं आ पाता है। ठीक है बच्चों, तो ये हो गए कौन से डिसऑर्डर्स, इम्यूनो डेफिशिएंसी डिसऑर्डर्स। ठीक है बच्चों, इसके अलावा एक और इम्यून डिसऑर्डर की बात करें, इम्यून डिजीज की बात करें बच्चों, तो वो हो सकता है ग्राफ्ट रिजेक्शन। यानी कई बार हम पेशेंट के अंदर देखते हैं कि उन्हें ट्रांसप्लांटेशन या ग्राफ्टिंग की ज़रूरत पड़ती है, तो क्या होता है बच्चों, आ, हाँ, क्या होता है graft rejection, graft rejection. Graft क्या होता है बच्चों, कई बार हम देखते हैं कि पर्सन को यदि कोई ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन या ग्राफ्ट की ज़रूरत पड़ रही है तो उस केस में क्या होता है, यदि वो आइडेंटिकल ट्विंस या सिबलिंग्स के बीच में ट्रांसफ़र हो रहा है, ग्राफ्टिंग हो रही है, तो तो वो सक्सेसफुल होने के चांसेस होते हैं, बट यदि किसी दूसरे पर्सन से वो ग्राफ्ट लिया जा रहा है तो उस केस में बॉडी जो है उस ग्राफ्ट को एज अनदर एंटीजन डिटेक्ट करती है और उसके अगेंस्ट जो है वो क्या होता है, एक इम्यून रिस्पॉन्स स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से ग्राफ्ट रिजेक्शन हो सकता है। तो बच्चों यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर रेस्पॉन्सिबल कौन है, इसके लिए responsible factor is mainly MHC, major histocompatibility complex 1 and 2। तो बच्चों MHC 1 and 2 जब ये मैच नहीं करते हैं तो उस केस में बॉडी के अंदर क्या होता है बच्चों, एक रेस्पॉन्स, इम्यून रेस्पॉन्स स्टार्ट हो जाता है और वो क्या करता है, ग्राफ्ट, चाहे वो किडनी ग्राफ्ट हो, चाहे वो लिवर का ग्राफ्ट हो, चाहे वो लंग का ग्राफ्ट हो, हार्ट ग्राफ्ट हो, ठीक है बच्चों, या फिर इवन बोन मेरो वगैरह हो। तो इस तरीके से यदि कोई भी ऑर्गन का ग्राफ्ट हो रहा है और यदि बॉडी के अंदर उसे आ, एक अना दूसरे एंटीजन, दूसरी बॉडी के, दूसरे ऑर्गेनिज्म के एंटीजन की तरह रिकॉग्नाइज किया जाता है, हमारी बॉडी उसके अगेंस्ट इम्यून रिस्पॉन्स जो है वो देना स्टार्ट करती है, तो वो उसे रिजेक्ट कर सकती है। तो ऐसा ग्राफ्ट रिजेक्शन जो है वो पॉसिबल होता है किस केस में, जब जो मेजर हिस्टोकम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स जो है वो मैच नहीं करते हैं उन केसेस में, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पर इसको ट्रीट करने के लिए क्या किया जाएगा बच्चों, अगेन यहाँ पर भी ट्रीटमेंट के लिए हमें इम्यून रेस्पॉन्स को कम करना पड़ेगा, यानी यहाँ पर भी क्या ज़रूरत पड़ेगी बच्चों, इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग्स जो है उनकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर भी इम्यूनोसप्रेसेंट और स्टेरॉइड्स वगैरह जो है वो ट्रीटमेंट में दिए जाते हैं, ठीक है बच्चों। तो बच्चों आज हमने देखा Vaccination क्या होता है और इम्यूनाइजेशन जो प्रोसेस है वो क्या है, और बच्चों इम्यून रिलेटेड जो डिसऑर्डर्स हैं उनके बारे में बात किया। नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे कैंसर, तब तक आप लोग अच्छे से पढ़ते रहिए। Bye bye.